नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं श्रुति स्वागत करती हूँ आपका आज के इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे भिन्न की समतुल्यता के बारे में। क्या है समतुल्य भिन्न? टीना और मीना दो सहेलियाँ थी अलग अलग स्कूल में पढ़ती थी। दोनों का गणित का टेस्ट हुआ। टीना को 50 में से अंक मिले 25, मीना को 100 में से 50। दोनों का अलग स्कूल है। टीना के स्कूल में 50 नंबर का टेस्ट हुआ, मीना के स्कूल में 100 नंबर का। टीना के 25 आए, मीना के 50 आए। तो क्या मीना के अधिक अंक आए हैं? नहीं, हम कहेंगे कि टीना और मीना के बराबर ही तो नंबर आए हैं। टीना का अगर 50 नंबर का पेपर हुआ था तो 25 आ गए, मीना का 100 नंबर का पेपर हुआ था तो 50 आ गए। बराबर कैसे हैं कि ये अगर इनको काटा जाए तो ये आ गया 25 एकम 25, 25 दूनी 50, 50 एकम 50, 50 दूनी 100। अर्थात असल में तो इन दोनों की ही भिन्न एक बटा दो है। तो अर्थात एक बटा दो लिखो या पच्चीस बटा पचास लिखो या पचास बटा सौ लिखो, एक ही बात है। ये भिन्ने हुई समतुल्य भिन्ने। अगर हमें एक भिन्न, अब हम सीखते हैं, अगर हमें एक भिन्न दी है, हमें उसके समतुल्य भिन्न ज्ञात करनी है, जैसा कि हमारा प्रश्न है कि तीन बटा पांच के तुल्य भिन्न ज्ञात कीजिए। अगर हमें तीन बटा पांच की तुल्य भिन्न ज्ञात करनी है तो हम कैसे ज्ञात करेंगे? तीन बटा पांच के अंश और हर दोनों को अगर हम एक जैसी संख्या से, एक ही संख्या से गुणा कर दें तो हमारे पास समतुल्य भिन्न आ जाएगी। जैसे तीन बटा पांच को हम अंश को भी हमने दो से गुणा कर दिया और हर को भी दो से गुणा कर दिया, तो हमारी भिन्न क्या आ गई? तीन दुने छह, पांच दुने दस। अगर हमें इसी प्रकार कहा जाता है कि आप तीन बटा पांच की पांच तुल्य भिन्न निकालो, तो हम किन्हीं पांच नंबरों से अंश और हर को गुना करके हम तुल्य भिन्न निकाल सकते हैं। एक तुल्य भिन्न हो गई छह बटा दस। अब अंश और हर को मैंने तीन से गुना कर दिया तो आ गई तीन तीय नौ, पांच तीय पंद्रह। इसी तरह तीसरी भिन्न निकालनी है मैंने तो चार से कर दिया, चार तीय बारह, पांच चौके बीस। फिर पांच से कर दिया, पांच तीय पंद्रह, पचू पचे पच्चीस। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप सीरियल वाइज दो, तीन, चार या पांच से करो। आगे मैंने सीधा दस से कर दिया, दस दिया तीस, पांच दाया पचास। अतः हमारे पास तीन बटा पांच की कौन कौन सी तुल्य भिन्न आई? छह बटा दस, नौ बटा पंद्रह, बारह बटा बीस, पंद्रह बटा पच्चीस और तीस बटा पचास। क्या समतुल्य भिन्नें सिर्फ गुणा करके प्राप्त की जा सकती हैं? नहीं, इनको एक और विधि यानी भाग के द्वारा भी एक ही संख्या से भाग करके भी समतुल्य प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन तीन बटा पांच सह अभाज्य थी, यानी कोई ऐसा पहाड़ा नहीं था जिससे अंश और हर दोनों भाग हो जाते। हम एक और उदाहरण लेते हैं, पच्चीस बटा पैंतीस। अगर पच्चीस बटा पैंतीस का हमें समतुल्य भिन्न निकालना है तो हमको पता है कि 25 और 35 दोनों पांच से विभाज्य हैं, क्योंकि इन दोनों का इकाई का अंक पांच है। हम ऊपर भी अंश को भी पांच से भाग कर देंगे और हर को भी पांच से भाग कर देंगे। अगर अंश और हर दोनों को पांच से भाग किया तो हमारे पास समतुल्य भिन्न क्या आ गई? पांच बटा सात। भाग और गुणा एक ही संख्या से अंश और हर को गुणा करके या एक ही संख्या से अंश और हर को भाग करके इन दोनों विधियों द्वारा किसी भी भिन्न की समतुल्य भिन्न ज्ञात की जा सकती है। अतः अंश और हर को समान संख्या से गुणा या भाग करके तुल्य भिन्न को प्राप्त किया जा सकता है। धन्यवाद।